आज हम इस वीडियो में सीखेंगे कि अपूर्ण का विलोम शब्द क्या होता है और इसका अर्थ क्या होता है, और साथ में हम कुछ उदाहरण वाक्यों से भी इसे और अच्छे से समझेंगे। तो सबसे पहले अपूर्ण का अर्थ समझते हैं। अपूर्ण का अर्थ होता है अधूरा, जो पूर्ण या पूरा न हो या नामुकम्मल, यानी कि जो मुकम्मल ना हो। तो अपूर्ण का विलोम शब्द यानी कि विपरीतार्थक शब्द होगा पूर्ण, और पूर्ण का अर्थ होता है संपूर्ण, पूरा या जो पूरा हो चुका हो, यानी कि जो मुकम्मल हो चुका हो, कंप्लीट हो चुका हो, उसे हम पूर्ण कहते हैं। तो आइए अब हम पूर्ण और अपूर्ण को कुछ उदाहरण वाक्यों से समझें। जैसे कि आप ये कह सकते हैं कि अपूर्ण जानकारी के आधार पर निर्णय लेना खतरनाक हो सकता है, या फिर आप कह सकते हैं पूर्ण जानकारी के आधार पर निर्णय लेना हमेशा बेहतर होता है, या फिर आप कह सकते हैं अपूर्ण जानकारी के कारण उसे गलतफहमी हो गई। इसका उल्टा आप कह सकते हैं पूर्ण जानकारी मिलने के बाद उसकी गलतफहमी दूर हो गई।
अब आप किसी भी वर्ड का मतलब हिंदी और इंग्लिश में यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं, आपको मेरी वीडियो मिल जाएगी जिसमें आप बिना किसी फालतू बकवास के सीधा उस वर्ड का मतलब समझ पाएंगे। तो ऐसी ही वीडियोस को देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।